नमस्कार and I welcome you all study IQ. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ पिछले कुछ महीनों में हमने एक बात नोट करी है कि इंडियंस के अगेंस्ट जो racism X डॉट कॉम, जो एक टाइम पर ट्विटर हुआ करती थी, इलॉन मस्क की परचेज के बाद अब ये बन चुकी है एक्स डॉट कॉम। यहाँ पर इंडियंस के अगेंस्ट जो racism है ना, ये अलग ही लेवल पे पहुंच चुका है। मैंने, मुझे अच्छे से याद है, मैंने आज से आठ महीने पहले, छः महीने पहले कई बार मैंने आपको कहा है कि एक्स पर देखिए भारतीयों के अगेंस्ट racism बिल्कुल ओपनली किया जाता है और जो इलॉन मस्क की कंपनी है इन लोगों के अगेंस्ट एक्शन ना के बराबर लेती है। और अभी हो क्या रहा है कि इंडियंस के अगेंस्ट बोलना, खुलेआम इंडिया के बारे में बिल्कुल अभद्र बातें बोल देना social media पे, ये काफ़ी हद तक नॉर्मलाइज हो चुका है। इतना नॉर्मल हो चुका है कि इसका इम्पैक्ट एक्स डॉट कॉम के racism का जो इम्पैक्ट है, ये हम इंस्टाग्राम, यूट्यूब और भी वेरियस social media की जो ऐप्स है वहां पर हम देख रहे हैं। और पिछले दो महीने में तो हमने ये देखा कि एक्स डॉट कॉम पे एक अकाउंट सामने आया बैरी स्टैंटन के नाम से। ना ये अकाउंट जो है ये खुलेआम इंडियंस के बारे में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाली रेसिस्ट पोस्ट, जो मैं यहाँ पर शेयर भी नहीं करना चाहता, मैं शेयर करना भी नहीं चाहता, क्योंकि अगर आपने वो पोस्ट नहीं देखी तो गुड फॉर यू, अच्छी बात है। ऐसी पोस्ट लगातार किए जा रहा था और इन पोस्ट को आप कह लीजिए एक्स डॉट कॉम का जो एल्गोरिदम है या फिर जो भी जिस तरीके से ये ऐप डिजाइन करी गई है, इंडियंस के अगेंस्ट आप कुछ भी बोल दो ना तो सीधा जो वो पोस्ट है वो मिलियंस ऑफ व्यूज पाती है, वो अकाउंट वायरल हो जाता है। जबकि ऐसी पोस्ट को एल्गोरिदम को ढकना चाहिए, मगर एक्स डॉट कॉम पे उल्टा हो रहा था। स्थिति इतनी खराब हो गई थी कि कई इंडियंस ने भारत सरकार को गुहार लगाई, कई सेलिब्रिटीज को गुहार लगाई कि कुछ करिए, खुलेआम इंडियंस के बारे में इतना ज़्यादा ओपन racism किया जा रहा है, ऐसी पोस्ट की जा रही है कि पूरा इंडिया बहुत गंदा है और कई जगह जो ह्यूमन फीसीज है इनको दिखाया जा रहा है बुरी तरीके से। मैं कहूंगा मैंने आज तक इस टाइप का racism ना ऑनलाइन तो मैं कहूंगा अफ्रीकन अमेरिकन, एशियंस किसी के अगेंस्ट भी नहीं देखा। क्योंकि देखो हुआ यहाँ पर क्या है, इंडियंस के अगेंस्ट racism एक्स डॉट कॉम पे कई महीनों से ना आराम आराम से हो रहा था। यहाँ पे ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं बॉइलिंग फ्रॉग स्ट्रेटजी का यूज किया गया है। बॉइलिंग फ्रॉग स्ट्रेटजी के बारे में मैं आपको काफी टाइम पहले बता चुका हूं। अगर आप एक मेंढक को इमीडिएटली खौलते पानी में डालोगे तो वो छलांग लगा देगा बाहर, मगर आप एक मेंढक को एक बर्तन में रखो, पानी आराम आराम से डालो और उसको धीरे धीरे गर्म करते रहोगे ना, तो मेंढक नोटिस नहीं करेगा कि आसपास की सराउंडिंग वार्म हो रही है, वो खुद को एडजस्ट करता जाएगा और एक टाइम पे आकर मेंढक को पता भी नहीं लगेगा कि उसके आसपास का पानी खौल रहा है और उसकी आधी बॉडी गल चुकी है। मैं कहूंगा कुछ हद तक इंडियंस के साथ भी ऐसा हुआ है, क्योंकि आपको याद होगा आज से पाँच छः महीने पहले मैंने ये वीडियो करी थी अपलोड। उस टाइम क्या हो रहा था कि अगर आप एक्स डॉट कॉम पर बस ये लिखोगे कि what is wrong with India, India में ये अजीब सी हरकतें क्या हो रही है, और कुछ भी आप अगर खराब कमेंट डाल दो सीधा ये ट्रेंड कर रही थी। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऑफिशियल हैंडल ने भी ये बात नोट करी कि आप अगर व्हाट्स रॉन्ग विद इंडिया करके कुछ भी टाइप करोगे ना और इंडिया के बारे में खराब लिखोगे, इमीडिएटली आपकी पोस्ट को बहुत सारी अटेंशन मिलनी स्टार्ट हो जाएगी। ये अपने आप में मैं कहूंगा शुरुआत थी racism की। यहाँ पर हुआ क्या है कि पाँच छह महीने पहले कई लोगों ने नोटिस किया कि इंडियंस के अगेंस्ट racism अगर करो तो कुछ होता नहीं है, कुछ रिएक्शन नहीं आता। कई इंडियंस तो खुद अपने आप को कोसना स्टार्ट कर देते हैं कि हम भी तो देखिए उनके साथ कुछ करते हैं तो हमारे साथ भी खराब होना चाहिए। और ना इंडिया के सेलिब्रिटीज ना गवर्नमेंट कोई कुछ करती नहीं है। इंडियंस के बारे में आप कुछ भी बोल दो, कुछ उसके कॉन्सिक्वेंसेज होते ही नहीं है। और ये देखिए बात नोटिस की जाती है। आप इमेजिन करके देखिए, एक इनोसेंट सा लड़का है, अचानक से एक बदमाश बुली सा लड़का आता है, पहले उसको हल्का सा धक्का देता है, वो लड़का कुछ रिएक्शन नहीं दे रहा, फिर उसका वो फोन उठा लेता है, कोई रिएक्शन नहीं, फिर उसका बैग उठा लिया, कोई रिएक्शन नहीं, धीरे धीरे एस्केलेशन होती रहेगी। और इंडियंस के साथ भी यही हुआ है। सिंस इंडियंस ने इनिशियली कोई रिएक्शन दिया नहीं social media पे, जो भी हो रहा था चुपचाप हम सहते गए। जबकि इसके कंपैरिजन में आपको ये मैं बता दूं, जब कोविड नाइनटीन के टाइम में चाइना के लोगों के साथ racism हुआ था ना, उनकी गवर्नमेंट ने एक स्ट्रॉन्ग स्टांस लिया था, यूएस को और दुनिया भर की social media कंपनीज को कहा था कि हम लोग racism चाइनीज लोगों के अगेंस्ट एक्सेप्ट नहीं करेंगे। और इसका काफी हद तक रिएक्शन देखने को भी मिला। कई बड़ी कंपनियों ने racism जो हो रहा था चाइनीज अमेरिकन के अगेंस्ट, चाइनीज नेशनल्स के अगेंस्ट, ये रोका। अपने यहाँ देखिए almost you know same type की मेंटालिटी चलता है, सब कुछ चलता है हमारे यहाँ, ठीक है। ये भी हम लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया कि होता ही है, ठीक है, पार्ट ऑफ लाइफ है। और ऑब्वियसली बाकी लोगों ने ये बात नोटिस करी, कई जो रेसिस्ट लोग हैं social media पर उन्होंने बात नोटिस करी कि अगर racism करना है तो सबसे ईजी टारगेट्स हैं इंडियंस, कुछ कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने की आवश्यकता नहीं है, बहुत सारी अटेंशन मिलेगी, पोस्ट को फॉलोअर मिल जाएंगे, कई पाकिस्तानीज हैं वो खुश हो जाते हैं, वो ऐसे अकाउंट्स को फॉलो करना स्टार्ट कर देते हैं। तो आप कह लीजिए लिटरली एक इकोसिस्टम बन गया ऑनलाइन कि जहां पर इंडियंस के अगेंस्ट आप racism करो और कुछ होगा ही नहीं। और इंडियंस ने मैं कहूंगा रिसेंटली जाना कि अगर आप चलता है एटीट्यूड को बहुत ही लंबे समय तक चलाते रहते हो ना, तो ऐसे लोग खड़े हो जाएंगे जो बिल्कुल बिना रोक टोक के आपका मजाक बनाना स्टार्ट कर देंगे, आपकी इमेज को बर्बाद करना स्टार्ट कर देंगे। और ये हो गया था, बैरी स्टैंटन नाम का एक अकाउंट था, इसने ट्विटर पे इंडियंस के अगेंस्ट ओपनली racism किया, इस पे कई आर्टिकल्स पब्लिश हुए। इंडियंस ने जब तक एक लिटरली मैं कहूंगा एक्स डॉट कॉम पे एक मूवमेंट स्टार्ट नहीं करी कि इस अकाउंट को प्लीज बैन करो, दो महीने के लंबे इंतजार के बाद फाइनली ये अकाउंट बैन हुआ है। और आप समझ सकते हैं अभी एक बैन हुआ है, कई और खड़े हो जाएंगे जब तक एक प्रॉपर यहां पर देखिए भारत सरकार की इंटरवेंशन नहीं आती। हमारे जो सेलिब्रिटीज हैं जो काफी बार राफा को लेकर ट्वीट करते हैं, जो गलत बात नहीं है, राफा को लेकर गाजा को लेकर ट्वीट करना बिल्कुल सही बात है, वहां पे जो हुआ है सिविलियंस के साथ काफी जगह गलत है, but at the same time जब आपके खुद के नागरिकों के साथ ऐसा, मैं लिटरली मैं कहूँगा, देखिए हरासमेंट हो रही थी इंडियंस के साथ ऑनलाइन एक्स डॉट कॉम पे। कई इंडियन अकाउंट जो बिल्कुल अपने में मस्त रहते हैं, उनको कोई मतलब नहीं कि और क्या चल रहा है, उनको भी ये बात बोलनी पड़ी कि racism has increase too much, बहुत ज़्यादा हो चुका है। और अब ये racism इतना नॉर्मलाइज हो चुका है कि ये इंस्टाग्राम में भी छलक रहा है, यूट्यूब पे भी छलक रहा है, हर जगह जा रहा है। और आपने एक बात नोट करी होगी, रिसेंटली Brazil Brazil एक ऐसा देश है जिसके पास दुनिया में पांचवी सबसे बड़ी डिजिटल पॉपुलेशन है। बहुत सारे ब्राजीलियंस हैं जो यूज़ करते हैं इंटरनेट को। Brazil की सरकार ने बैन कर दिया एक्स को, एक्स डॉट कॉम को, ये कहकर क्योंकि ये बहुत सारी गलत इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फैला रहे हैं। Brazil के जो प्रेसिडेंट हैं, प्रेसिडेंट लूला, उन्होंने ओपनली ये भी कहा कि अगर एक्स Brazil के कानूनों को फॉलो नहीं करेगा तो इनको बिल्कुल बैन कर दिया जाएगा। और एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको ये बताऊं, एक्स डॉट कॉम या ट्विटर आप कह लीजिए, इसको ऑलरेडी बहुत सारे देश पहले भी बैन कर चुके हैं। चाइना पहला देश बना था जिसने एक्स डॉट कॉम को बैन किया था। रीजन था of course China US influence नहीं चाहता अपने देश में। नॉर्थ कोरिया बैन कर चुका है एक्स डॉट कॉम को, रशिया बैन कर चुका है, तुर्कमेनिस्तान बैन कर चुका है for same reasons, Myanmar ban कर चुका है एक्स डॉट कॉम को, वेनेजुएला बैन कर चुका है, ईरान भी इसको बैन कर चुका है और अब Brazil मोस्ट रीसेंट कंट्री बना है जिसने एक्स डॉट कॉम को अपने देश में बैन कर दिया है। अब यहाँ पे आप एक सवाल पूछेंगे कि जो बाकी कंट्रीज ने किया है, क्या इंडिया को भी यही करना चाहिए? वेल, देखो, आ, मैं ये कहूँगा, क्या हमारे पास एक्स का सब्स्टिट्यूट है? हो सकता है आप में से कई लोग कहें कू कू ऐप, सबको अचानक से कू ऐप याद आ जाएगी। अनफॉर्चुनेटली कू ऐप बंद हो चुकी है, तो वो ऑप्शन हमारे पास है नहीं। देखिए, हमें या तो एक्स का एक ऑल्टरनेट बनाना चाहिए या फिर एटलीस्ट ये प्रॉब्लम देखो ऐसी है जो इंडियन गवर्नमेंट अगर प्रॉपरली रेज करे ना इलॉन मस्क के साथ, क्योंकि इलॉन मस्क आज के समय एक्स डॉट कॉम के हंड्रेड परसेंट शेयर ओन करते हैं। एक्स डॉट कॉम एक प्राइवेट कंपनी है इलॉन मस्क की, इसलिए इलॉन मस्क के पास कोई प्रेशर भी नहीं है, कोई इनको कुछ करने पर मजबूर नहीं कर सकता। तो इंडियन गवर्नमेंट अगर ये racism का जो इशू है कि इंडियंस के अगेंस्ट racism ऑनलाइन बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, ये इलॉन मस्क के साथ डायरेक्टली रेज करती है, तो काफ़ी हद तक ये इशू रिजॉल्व हो सकता है। कुछ खास करने की जरूरत नहीं है, बस ऑनलाइन ऐसे मैकेनिज्म्स होने चाहिए जहां पर इंडियंस के अगेंस्ट अगर racism हो रहा है तो जल्दी से उसे हम रोक पाएं। नहीं तो अगर मान लीजिए अगर ये racism नहीं रुकता, एक टाइम पे आकर इंडिया को भी परहैप्स, यहाँ पे मैं पूछना चाहूँगा, शायद ये वाला जो रास्ता है ये भी लेना पड़े। तो यहाँ पे मैं जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन, आपके हिसाब से जो ये online racism specially X dot com पे लगातार बढ़ता जा रहा है अगेंस्ट इंडियंस, इसे हम कैसे रोक सकते हैं? लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन। और फाइनली आपसे पूछूंगा एक सवाल, देखो, चाइना ने इंडिया के अगेंस्ट अग्रेशन करना बंद कर दिया है। परहैप्स उसका एक रीज़न भी है कि इनको पता लग गया है कि यहाँ से पुशबैक मिलेगा। अब चाइना लगातार बुल्ली कर रहा है फिलीपींस को। आपने देखा होगा पिछले कुछ दिनों में लगातार चाइना की जो शिप्स हैं, कोस्ट गार्ड शिप्स, ये फिलीपींस की शिप्स को टकरे मार रही हैं। इस पे जो न्यूज़ है दुनिया भर में हो रही है वायरल, और हाल ही में एक बड़ी टक्कर हुई है, तीसरी टक्कर हुई है एट सबीना शोल। तो आपको बताना है कि जो ये सबीना शोल एरिया है जहां पर लगातार चाइना की शिप्स हरास कर रही है फिलीपींस की शिप को, ये आपको किस सी में मिलेगा? ये है यहाँ पे आपकी options, Red Sea, Caspian Sea, South China Sea या फिर अरेबियन सी। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट जानकारी, studyiq के सभी कोर्सेज पे आपको एक Price Hike दिखेगा। जी हाँ, प्राइसेस बढ़ जाएंगे 3 सितंबर के बाद से। ये डेट याद रखिएगा, आफ्टर थर्ड ऑफ सितंबर सभी कोर्सेज पे एक माइल्ड Price Hike आपको मिलेगी। तो उससे पहले आप अगर चाहें तो studyiq के 2025 और जी हाँ अब 2026 के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। आपको सिंपली क्या करना है कि इस वीडियो की कमेंट सेक्शन में जाइए और यहाँ पे आप देख पाओगे दो लिंक आपको दिख जाएंगे। एक में लिखा है 2025 प्रतिज्ञा बैच। अगर अगले साल ही आपको upsc एग्जाम का अटेम्प्ट देना है तो बिल्कुल आप 2025 का प्रतिज्ञा बैच कर सकते हैं परचेस इस लिंक पर क्लिक करके। बट लेट्स से आप अभी दूर का सोच रहे हैं, आप कह रहे हैं कि नहीं मुझे डेढ़ साल रुककर एक प्रॉपर प्रिपरेशन के साथ upsc का अटेम्प्ट देना है, तो 2026 का बैच पहली बार आपके लिए लॉन्च हो चुका है। जी हाँ, प्रतिज्ञा 2026 बैच। सिंपली जो सेकंड लिंक है इस पे आप क्लिक कर सकते हैं। अगर आपके गोल्स थोड़े लंबे हैं, आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास टाइम है, क्लिक ऑन दिस लिंक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे studyiq का प्रतिज्ञा बैच। बट ऑब्वियसली ये जो प्राइस यहाँ पर लिखा है, never ever pay this price. Simply यहाँ पे आपको कोड डालना है PD10 और प्राइसेस गिरना यहाँ पर शुरू हो जाएंगे और एक डिस्काउंटेड रेट पर। याद रखिएगा ये 36 महीने की वैलिडिटी के साथ आपको मिलता है लॉन्ग टर्म कोर्स। ये आप कर सकते हैं परचेज और याद रखिएगा 3 सितंबर से एक Price Hike देखने को मिलेगा on all studyiq courses. So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always may the gods watch over you.